Hello student, welcome my video. This is jyotijaiswal और मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ आज क्लास नाइन्थ का बायो का चैप्टर, जो कि है आपका cell the fundamental unit of life, lesson five. अब आपके पहले वीडियो में मैंने कुछ आपको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग चीज़ें बताई थी अबाउट साइंस, जो आपके इंटरेस्टिंग फैक्ट थे साइंस के बारे में कि साइंस के फादर कौन थे, साइंस वर्ड कहाँ से ड्राइव हुआ था और जो साइंस का आपका सब्जेक्ट है क्या उनको three main three main branches में डिवाइड किया गया था या फर्दर डिवाइड किया गया था, ये सब चीज़ का डिस्कशन हमारे फर्स्ट वीडियो में हो चुका है। तो आज मैं आपकी क्लास नाइन्थ के लिए लेकर के आई हूँ ये चैप्टर जो है आपका सेल। सेल को पढ़ने से पहले क्या आप ये जानते हैं कि आपकी जो बॉडी है वो किन सब चीज़ों से मिलकर के बनी हुई है? हम सेल को पढ़ेंगे तभी तो हमारी बॉडी के बारे में हम जानेंगे। बॉडी हमारी, जिसमें कहते हैं बॉडी का जो स्ट्रक्चरल यूनिट है, स्ट्रक्चरल यानी कि ये स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल, जो आपका बॉडी की संरचना, आपके शरीर की संरचना है वो किन से मिलकर के बनी है? कोशिकाओं से मिलकर, यानी कि सेल से मिलकर के बनी हुई है। अब आपके जब मैंने बताया था अभी पहले वीडियो में कि आपने कभी दिमाग में सोचा ज़रूर होगा कि हमारी पृथ्वी पर सबसे पहले कौन आया था, है ना, सबसे पहले कौन आए थे। अब सबसे पहले हमारी जो पृथ्वी पर आए थे, इसका आंसर मैं आपको लास्ट में दूंगी, सबसे लास्ट में। उसका कारण होगा कुछ, क्योंकि अगर मैं वो पहले से बता दूंगी तो शायद आपको क्लियर नहीं होगा कि ये जो वर्ड मैंने बताया वो एक्चुअली में है क्या। इसके लिए सबसे पहले आपको ये टॉपिक पढ़ना होगा, सेल। सेल आपकी structural and functional unit of life है। देखिए लिखा हुआ है the structural and functional unit of life, the fundamental unit of life. अब इसमें क्या है, ये चीज़ें क्या मेरे तो पल्ले नहीं पड़ रहा है, सब सोच रहे होंगे। एक्चुअली में ये क्या है, जो हमारी जो बॉडी बनी हुई है सब सेल से मिलकर के बनी हुई है। अब आपकी ये अपर बॉडी दिख रही होगी, ये दिख रहा है स्किन ना, इसको बोलते हैं एपिडर्मिस। एपिडर्मिस में जब हम कभी-कभी चोट खा जाते हैं, कभी कहीं गिर गए या किसी चीज़ से लड़ भिड़ गए, तो हमारी बॉडी स्क्रैच कर जाती है, ये यहाँ से ये स्किन एपिडर्मिस हट जाती है, है ना। तो वो क्या होती है, एपिडर्मिस के लेयर में सेल्स होती हैं। क्या होती हैं? सेल्स होती हैं। जो सेल्स होती हैं वो डैमेज हो जाती है। या मान लीजिए आपका कट लग गया, कट लग गया ना, तो कट लगने से आपका सिर्फ ब्लड बाहर आता है, ना कि ऐसा नहीं है कि आप तुरंत ऐसा कुछ ना हो, लेकिन ऐसा नहीं होता है क्योंकि आपकी सेल डैमेज होती है और जो सेल डैमेज होती है वो फिर से बन सकती है। जैसे आप एक कॉमन एग्जांपल लीजिए, आपने मकान देखा होगा बनते हुए या बिल्डिंग्स बनते हुए देखा है, तो जो बिल्डिंग बनती है, अगर हमारे पास सीमेंट है, बालू है, सब चीज़ें हैं, पानी है, सब है, बट ईंट ना हो तो क्या हम मकान बना पाएंगे?
नहीं बना पाएँगे, क्योंकि उस मकान की जो बेसिक यूनिट है या कह सकते हैं फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल यूनिट है, वो आपकी ब्रिक है, ईंट है। इसी तरह सेल भी हमारी बॉडी की स्ट्रक्चरल, फंडामेंटल और फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ है, यानी कि हमारा जो जीवन चल रहा है वो सेल पर ही डिपेंड चल रहा है। अब आपको बता दें कि जो ब्लड सेल्स, हमारे ब्लड में भी सेल्स पाई जाती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी नाम सुना होगा आपने, छोटे क्लास में नाम सुना होगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये। आपने ये क्या है ब्लड, ये ब्लड कार्पसल्स हैं, यानी कि ब्लड सेल्स ही है ना। अगर हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है, खून की कमी होना यानी कि आरबीसी की काउंटिंग कम होना, है ना, हीमोग्लोबिन कम होना आरबीसी में, और आरबीसी सेल्स भी क्या हो जाता है, धीरे धीरे कम फॉर्मेशन उनका होने लग जाता है। तब कहते हो मेरे अंदर तो खून ही नहीं है, मेरे अंदर ताकत नहीं है। अरे कैसे ताकत नहीं है? इसका मतलब कि हमारे अंदर जो सेल है वही हमारी लाइफ है। अगर वो सेल का फॉर्मेशन बंद हो जाए तो हमारी लाइफ का भी धीरे धीरे क्या हो जाता है, डाउन पड़ जाती है। इसी तरह जो आपको हम छोटे से चीज़ें से लेके चलते हैं, जो आपकी छोटी क्लास में चला हुआ है, बहुत स्पेस तो नहीं लेकिन फिर भी कोशिश करती हूँ बताने के लिए। देखिए सेल होती है, है ना, ये आपने छोटे क्लासेस में एट्थ क्लास में पढ़ा होगा। ग्रुप ऑफ सेल मिलकर के क्या बनती हैं, ग्रुप ऑफ सेल मिलकर के बनते हैं टिश्यू, राइट, टिश्यू। और ग्रुप ऑफ टिश्यू मिलकर के, ग्रुप ऑफ टिश्यू मिलकर के क्या बनाते हैं, ऑर्गन। और ग्रुप ऑफ ऑर्गन मिलकर के ऑर्गन सिस्टम, यानी कि हमारी बॉडी। जो हमारा ऑर्गन सिस्टम है, रेस्पिरेटरी सिस्टम जहाँ से हम सांस लेते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम जहाँ हमारा भोजन पचता है यानी कि फूड का डाइजेशन होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये सब क्या है आपकी इंटेगुमेंट्री सिस्टम, ये जो आपकी स्किन है इसको बोलते हैं इंटेगुमेंट्री सिस्टम, सेंसरी सिस्टम, आपका मस्कुलेटरी सिस्टम, स्केलेटरी सिस्टम, बहुत सारे सिस्टम हैं आपके बॉडी में, आपको पता भी नहीं है इसके बारे में। मेन आपके हैं कम से कम आपके ग्यारह जो हैं जो आपके मेन हैं, आपको पता होना चाहिए। तो ये सारे जो ऑर्गन सिस्टम है ये हमारी बॉडी का ही सिस्टम है और ये कई ढेर सारी सेल्स मिलकर के बनी हुई हैं। हमारे लंग्स में करोड़ों सेल्स पाई जाती हैं, आपको पता है हमारा लंग्स जो है वो पूरा टेनिस कोर्ट की तरह है अगर ओपन हो जाए तो, और उसमें कितनी सारी सेल्स पाई जाती हैं, एल्वियोली सेल्स, उन्हीं के द्वारा तो हम रिस्पायरेशन कर पाते हैं। ये सब चीज़ दिमाग में नहीं जा रही होंगी क्योंकि आपको इसके बारे में पढ़ता नहीं है, है ना। तो अगर अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग नॉलेज चाहिए तो बने रहिए मेरे साथ, क्योंकि आपको इन टिश्यू से लेकर के यानी कि आपकी बॉडी स्टार्ट कहाँ से हुई बनने से लेकर के बॉडी के अंदर क्या क्या है, कौन कौन से सिस्टम है, वो सब मैं आपको बताऊंगी। तो आपको इतना तो क्लास एट्थ में आप पढ़ चुके होंगे, cell, group of cell, tissue, group of tissue, यानी कि किसी का समूह मिलकर के ये सब क्या कर रहे हैं, ऑर्गन सिस्टम बनाए। अब आप सोच रहे होंगे कि सब एक साथ हो गए, अब आपने देखा होगा कि किसी ऑफिशियल वर्क में या ऑफिस में हर एक का डिपार्टमेंट अलग-अलग होता है, राइट। किसी के कैशियर का अलग है, अकाउंटेंट का अलग है, और फाइल का कलेक्ट कर, करना अलग है, मीटिंग का शेड्यूल करना, शेड्यूल करना अलग है, सबका डिपार्टमेंट अलग-अलग है ना। इसी तरह जो हमारी बॉडी में सेल्स हैं, जो टिश्यू मिलकर ऑर्गन बने हुए, ये ग्रुप ऑफ ऑर्गन, पूरा ग्रुप ऑफ ऑर्गन हम मिला के कहेंगे तो ऑर्गन सिस्टम है। लेकिन जो ऑर्गन बने हुए हैं इनके अंदर हमारी क्या है, छोटी-छोटी सेल्स पाई जा रही हैं। अब वो सेल क्या है, क्यों डिवाइड हो गई? ऐसे तो एक साथ रहे भीड़ में, कोई दिक्कत क्या, भीड़ में किसी की पहचान होती है? नहीं होती है ना। एक अपना अलग मुकाम जो बनाता है उसी की पहचान होती है। इसीलिए जितने भी हमारे ऑर्गन्स थे उन्होंने अपनी अपनी सेल्स को, ग्रुप ऑफ सेल्स को डिवाइड कर दिया, जिसमें टिश्यू बन गया, टिश्यू से एक ऑर्गन पूरा बना हुआ है। यानी रेस्पिरेशन जो आपका होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम ने कहा भाई हम अपनी सेल्स को अलग लेके जा रहे हैं, हमारी ये टिश्यू बनाएँगे और अपना वर्क ये संभालेंगे, यानी कि जो रेस्पिरेशन का वर्क है वो अलग सेल संभालेंगी, है ना, उनकी अलग नेमिंग दे दी गई। अब आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में भी, यानी कि आपके स्टमक में भी कई सेल्स पाई जाती होंगी, तो सेल से मिलकर के टिश्यू बना, टिश्यू से मिलकर के हमारा ऑर्गन बना, जिसे ऑर्गन का नाम है स्टमक। अब ये कह सकते हो कि हमारी बॉडी में जितने भी ऑर्गन सिस्टम है, जितने भी अलग-अलग ऑर्गन है, वो सेल से मिलकर बने हैं। सबने अपने अलग सेल्स को ग्रुप कर लिया है और सबका सब काम क्या कर दिया है, डिवाइड कर दिया। लेकिन किसी सिंगल सेल ने काम नहीं कर रहा है, ग्रुप ऑफ सेल मिलकर काम कर रहा है। कहते हैं ना, एक काम जिस इंसान को, अभी क्वेश्चन में पूछूं आपसे, कमेंट में बताइएगा कि अगर एक व्यक्ति को एक काम दिया गया, मान लीजिए ये रूम है, इसको डेकोरेशन करने के लिए, और एक चार व्यक्ति को दे दिया गया, तो सबसे पहले काम किसका होगा? ऑब्वियस सी बात है, इसमें कोई दो राय तो है नहीं, लेकिन बताइएगा फिर भी होगा ना। देखिए मैंने इशारा कर दिया, आंसर बता दिया आपको, होगा। तो कहने का यही मतलब है कि जो हमारी एक सेल्स मिलकर काम नहीं कर सकती हैं, चार लोग मिलकर काम करेंगे तो जल्दी हो जाएगा और वो काम बहुत ही अच्छे से होगा। और जितने भी हमारे ऑर्गन सिस्टम हैं सब एक दूसरे से क्या हैं, कोरिलेट कर रहे हैं, अपने दूसरे को सहायता दे रहे हैं कि जब तक भाई आप सांस नहीं लोगे हमारा पचा हुआ खाना ब्रेकडाउन नहीं होगा, ब्रेकडाउन नहीं होगा तो हमको एनर्जी नहीं मिलेगी। सब चीज़ें बाद में पढ़ते हैं, बहुत ज़्यादा नॉलेज अभी नहीं लेनी है, है ना। तो आते हैं स्टडी ऑफ सेल। सेल के बारे में जैसे हमने आपके जंतुओं के बारे में स्टडी करना जूलॉजी बताया, वैसे ही सेल के बारे में जब स्टडी करेंगे तो उस टॉपिक को क्या कहेंगे, साइटोलॉजी कहेंगे। उस विषय को क्या बोलेंगे, साइटोलॉजी कहेंगे। हर एक टॉपिक का अपना अपना सब्जेक्ट है, ठीक है। All the living organism are made up of cells. जितने भी लिविंग आपके ऑर्गेनिज्म हैं वो सेल से ही मिल करके बने हैं। इवन प्लांट भी सेल से बने हैं।
प्लांट भी क्या है? मेरिस्टेमेटिक सेल्स, परमानेंट, आपके ये सब क्या है? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, परमानेंट टिश्यू। अब इन्हीं भी किसी न किसी सेल से बने होंगे, सही टिश्यू थे, ठीक है, सेल नहीं थे, लेकिन ये टिश्यू भी किसी किसी सेल से बने हैं। आपके प्लांट्स, एनिमल्स, चाहे वो बर्ड्स हों या आपके एक्वेटिक एनिमल्स हों, डेजर्ट एनिमल हों, आपके फॉरेस्ट एनिमल्स हों या फिर लोअर कैटेगरी के एनिमल्स हों, जितने भी हैं, जितने भी लिविंग हैं, सब सेल से बने हुए हैं, ठीक। अब डिस्कवरी ऑफ सेल, सबसे पहले बताया था कि किसी के बारे में पढ़ने से पहले उसकी डिस्कवरी तो हमें जाननी ही जाननी है, क्योंकि अब ये तो भाई हमारी यूनिट ऑफ लाइफ है, हमारी जीवन की इकाई है, तो हमें तो पढ़ना ही पढ़ना है। तो discovery, first discovery of dead cells, dead cells, पहले जो डिस्कवरी हुई थी सबसे पहले वो आपकी डेड सेल्स की हुई थी, यानी कि मृत कोशिका की खोज होगी हुई थी। जिन्होंने किया था उनका नाम था रॉबर्ट हुक। ये आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है, चाहे वो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम हो, हाई स्कूल में जब आप जाओगे, या फिर आपके, अ, स्कूल में एकेडमिक जो आपके होते हैं उनसे। तो आपके रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले जो सेल्स की डिस्कवरी की थी वो थी dead cells. Okay, When Robert Hooke saw a cork tissue in 1665 in a bark of tree, पेड़ों की छाल, आपने पेड़ की छाल देखी होगी, जो उनके अपर एपिडर्मिस होती हैं, आउटर का जो आपकी लेयर होती हैं, उन्हें बार्क कहते हैं। और बार्क में ही क्या आपके देखो इस तरह से स्ट्रक्चर बने होते हैं, ठीक है, इस तरह से क्या होते हैं, स्ट्रक्चर बने होते हैं। और उन्हीं बार्क में इन्होंने कॉर्क टिश्यू को ढूंढा था, वो डेड सेल्स थी। आपके जो बड़े ट्री हो जाते हैं, छोटे प्लांट नहीं, पौधे नहीं, पेड़, पेड़ में आपने देखा होगा ऊपर की तरफ वो सख्त होते हैं, ब्राउन कलर के होते हैं एकदम, वो डेड हो जाते हैं ना, सूखे होते हैं, वहाँ से कोई ब्रांचेस तो निकल नहीं पाती है। डेड क्यों है? क्योंकि वहाँ से कई कोई भी ब्रांचेस नहीं निकल पाती, क्योंकि वहाँ पे परमानेंट टिश्यू आ जाता है। अभी क्या है आगे पढ़ेंगे, तो क्योंकि वो डिवाइड नहीं हो पाती हैं तो वो डेड हो जाती हैं। अब वहाँ पे सेल प्रेजेंट ही है, क्योंकि प्लांट में भी सेल ऑब्वियसली प्रेजेंट होती हैं, तो उन्हीं में 1665 में रॉबर्ट हुक ने देखा था। The cork resemble structure of honeycomb, और उसमें जो इन्होंने स्ट्रक्चर देखा था सेल का, वो आपके हनी कॉम्ब के जैसा था। हनी कॉम्ब मतलब मधुमक्खी के छत्ते के जैसा। आपने हेक्सागोनल पार्ट देखा होगा ना, इस तरह, जिस तरह दिख रहा है ना ये, ये इस तरह से हनी कॉम्ब होता है ना, ये, ये ऐसे करके ऐसे, तो इसी तरह उनको दिखा था। जो सेल का स्ट्रक्चर था वो इसी तरह था। अब सेल के अंदर इन्होंने कहा था कि मैनी लिटिल कंपार्टमेंट्स, इनके छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स, यही जो इनको बोला गया है ये कंपार्टमेंट्स बोले गए हैं, जिन्होंने इसका नाम दिया था सेल।
इनको बोल दिया ये सेल। ये ऐसे कंपार्टमेंट्स दिखे थे आपके किसमें, पेड़ों की छाल में। किसने देखा था? रॉबर्ट हुक ने देखा था। कब देखा था? 1665 में देखा था, ठीक है। और इन छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स को क्या बताया था कि वही सेल थे। अब cell is derived from Latin word. अब हमने कहा था साइंस, जैसे साइंस वर्ड कहाँ से लिया था? साइंसिया से ना, उसी तरह सेल भी आपका एक लैटिन वर्ड से डिराइव हुआ है जिसका नाम है little room. First discovery of living cell, living cell अभी तक की डेड सेल की बात हुई थी, डेड सेल की किसने किया? रॉबर्ट हुक। अच्छा एक बात और, अ, इसमें कंफ्यूजन मत, कंफ्यूज मत होना, क्योंकि ये आपको हो सकता है कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि लिविंग सेल और डेड सेल। वैसे मोस्टली जो होते हैं वो डेड सेल्स के बारे में ज़्यादा पूछते हैं, क्योंकि आपके ये सीबीएसई बोर्ड में, अ, हो या यूपी बोर्ड में हो, आपका ये क्वेश्चन आपका फेमस है, ठीक है। Who is the discovered of first cell, तो रॉबर्ट हुक। फर्स्ट सेल की आती है तो डिस्कवरी ऑफ फर्स्ट सेल की, तो रॉबर्ट हुक का ही नाम आएगा, ठीक है। अगर डेड लिखा है तो रॉबर्ट हुक, लिविंग लिखा है तो एंटोनी लीवेनहॉक। और इनकी जो आपकी ईयर है वो चेंज हो जाएगा 1674 में, ठीक है। ये आपका कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसी की तरह दिखता है। सेल के अंदर हमारे न्यूक्लियस होते हैं। अच्छा, जिन सेल्स में न्यूक्लियस पाया जाएगा उन सेल्स का डिवाइडेशन होता रहता है, यानी कि डिवीज़न होता रहता है। अब डिवीज़न का मतलब ये क्या करते हैं, अपनी ही सेल से न्यू सेल का फॉर्मेशन करती रहती हैं और जो पुरानी सेल्स होती हैं वो डेड होती रहती हैं, ठीक है। जो हमारी सेल्स होती हैं उनकी भी लाइफ टाइम होती है और ये अपनी लाइफ टाइम को कंप्लीट करने के बाद उन्हीं अपनी ही सेल से नई सेल का फॉर्मेशन करती हैं और पुरानी सेल्स क्या हो जाती है, डेड हो जाती है। जैसे आपने देखा होगा कभी-कभी नहाते समय आप जब ऐसे ऐसे रब करते हो अपने स्किन को तो कुछ आपके स्किन में कुछ निकलता है ना, जैसे गंदगी आप कहते हो, वो एक्चुअली गंदगी नहीं होती है, वो आपकी डेड सेल्स होती हैं, ठीक है। कभी-कभी आप चेहरे से फेस से भी रिमूव करते हो तो वो सब क्या होती हैं, डेड सेल्स होती हैं। और जो आपकी पुरानी सेल से ओल्ड सेल से ही न्यू सेल का से न्यू सेल का फॉर्मेशन होता है। न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस है तो इसमें आपके क्या होंगे, सेल ऑर्गेनल्स भी पाए जाएँगे। सेल ऑर्गेनल्स क्या होते हैं वो हम आपको बाद में बताएँगे, अभी के लिए इतना ही, ठीक है। ये सेल के बारे में। अब आगे पढ़ते हैं कुछ डिस्कवरी के बारे में। इन्हीं सेल से रिलेटेड है कि लॉन्गेस्ट सेल कौन सी होती हैं, लार्जेस्ट सेल कौन सी होती हैं, या स्मॉलेस्ट सेल कौन सी हैं, आपके थोड़ा सा इनके बारे में भी हम नॉलेज लेते हैं, ठीक है। आइए तो आइए बढ़ते हैं आगे। हमारा जो हमने कहा था कि लॉन्गेस्ट, स्मॉलेस्ट, लार्जेस्ट, ये सब के सेल के बारे में यह जितना भी लिखा हुआ है बेटा आपके सेल के बारे में ही डिस्कशन हुआ है।
आगे आपके सेल के स्ट्रक्चर्स के बारे में कि सेल में क्या-क्या होते हैं, पार्ट्स होते हैं, कौन सी लेयर होती हैं। अच्छा, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ये नाइन्थ में है तो नाइन्थ क्लास को बहुत ही लाइटली लेते हैं। ऐसा मत करिएगा, क्योंकि आपका जब तक आपको छोटा बड़ा कहते, जैसे छोटे क्लास में नर्सरी में अगर आप हल्के में ले लो कि छोटा बड़ा नहीं आता मुझे, या मैं छोटा बड़ा क्या करूँगा, तो छोटा से ज्ञा तक कि जब तक आपको नहीं आता तब तक आप शब्दों का क्या कर सकते हो, निर्माण भी नहीं कर सकते हो। इसी तरह नाइन्थ टेंथ क्या होता है कि जब हम नाइन्थ पढ़ लेते हो ना, तो टेंथ का जो कोर्स होता है वो बहुत ही थोड़ा सा इजी फॉर्म में लगता है। इजी फॉर्म तो कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि जब तक हम पढ़ते हैं तो इजी नहीं लगता है, लेकिन हाँ वो आपका हेल्पफुल बहुत होता है। तो ये सब नाइन्थ का बहुत ही आपका बेसिक चीज़ें हैं सेल के बारे में। आगे आपकी क्लासेस में आएगा जो ल-, आपकी लाइफ प्रोसेस, जब हाई स्कूल में चैप्टर है लाइफ प्रोसेसेस, उसमें कई चीज़ें दी गई हैं। जब ये आप ये नहीं समझ पाओगे ना तो वो तो बिल्कुल भी आपके दिमाग से इंट्रोड्यूस ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसको आप पढ़ते रहिए, ये एम सी क्यूज़ में बहुत आते हैं। अगर आप आगे जाकर के कुछ बनना चाहते हैं तो छोटी-छोटी बातों को ये आपके इसी से शुरू होता है। जब वो जो लोग कंपटीशन बीट करते हैं तो पता है वो नाइन टेंथ ट्वेल्थ की C B S E board की ही बुक्स को पढ़ते हैं। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको छोटी-छोटी चीज़ें अभी से आप काउंट कर लो, याद कर लो, ठीक है। इसलिए मैं थोड़ा सा पॉइंटेड चीज़ें बता रही हूँ, पॉइंट, अ, के रूप में बता रही हूँ। आपके, अ, अदर आपके टॉपिक आएंगे जो आपके थ्योरी रहेगी तो, लेकिन अभी इससे मैंने कुछ पॉइंट्स निकाले जो एम सी क्यूज़ में भी काम आ सकते हैं, वो आपके लिए हेल्पफुल है, इसको देखिए ज़रूर, ठीक है। Longest cell in our body, सबसे लंबी जो सेल है हमारी बॉडी में वो क्या है, यहाँ ब्रेन पे होती है, मोटर न्यूरॉन होती है, ठीक है। मोटर न्यूरॉन होती है, हेड के पास होती है, बैक साइड में होती है, इसे बोलते हैं ब्रेन सेल। ब्रेन सेल का जो भाग है वो है मोटर न्यूरॉन, जो कि हमारी बॉडी की सबसे लंबी सेल होती है, ठीक है। Smallest cell in our body, सबसे छोटी जो सेल होती है वो हमारी बॉडी में पाई जाती है, जिसका नाम है आरएनए। आपने डीएनए और आरएनए का नाम सुना होगा, राइट। तो आरएनए का फुल फॉर्म क्या आता है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है वो आप कमेंट में लिख के बताइएगा, ठीक है। आरएनए है आपका जो कि smallest in cell in our body, हमारी बॉडी की सबसे छोटी सेल है। अभी इससे भी छोटी सेल आपकी आएगी, स्मॉलेस्ट गैमीट कौन से होते हैं, ठीक है। स्मॉलेस्ट गैमीट आपकी सेल है स्पर्म, ये बेटा आपके मेल में पाई जाती है, ठीक है, ये मेल पर्सन में पाई जाती है स्पर्म, ठीक है, जो रिप्रोडक्टिव प्रोसेस में हेल्प करती है। Largest cell in our body, सबसे लंबी सेल कौन सी होती है, ओवम, ये बेटा फीमेल में पाई जाती है, ठीक है। And both cells are helpful in reproductive process, ठीक है।
रिप्रोडक्टिव प्रोसेस। ओके, ध्यान से देखिएगा। Largest cell in universe, universe मतलब पूरे संसार में जो सबसे लंबी सेल पाई जाती है। ये जो आप एग देखते हो ना, एक खाते हुए हो, ये क्या है, एक सेल ही तो है। अब सेल से क्या होता है, न्यू ऑर्गेनिज्म बनते हैं ना। अभी आप ना खाओ तो उससे क्या होगा, चिक निकलेंगे, कुछ चिक एम्ब्रियोज होते हैं उसके अंदर, फिर क्या होते हैं, ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं, यानी कि चिक बन जाती है, मुर्गियाँ बन जाती हैं आगे चल के। तो ये आपकी ऑस्ट्रिच के जो एग हैं वो सबसे बड़े एग होते हैं या सबसे बड़ी सेल होती है यूनिवर्स की। किसकी? यूनिवर्स की, जो कि 18 सेंटीमीटर होता है। अब 18 सेंटीमीटर आप मेजर कर लीजिए, मैथ भी पढ़ते होंगे, इमेजिन करिए कि कितना बड़ा होता होगा। नेक्स्ट है स्मॉलेस्ट सेल इन यूनिवर्स। अब यूनिवर्स में दो चीज़ें आई हैं, एक आपका लार्जेस्ट, एक आपका स्मॉलेस्ट, ठीक है, दोनों ही यूनिवर्स का। स्मॉलेस्ट सेल है आपकी बैक्टीरिया इन यूनिवर्स। You जो बैक्टीरिया है आपका वो नेकेड आई से आप नहीं देख सकते हो, विदाउट माइक्रोस्कोप आप उसको नहीं देख सकते हो, माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं। देखिए हम बाहर का जंक फूड खाते हैं, फास्ट फूड खाते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता है कि हमारे बॉडी में कितने बैक्टीरिया जा रहे हैं, है ना। अगर देख ले तो शायद हम खाए भी नहीं, लेकिन हमारे, अ, रोज़ के अगर हम बाहर खाते हैं, बाहर का खाना या फास्ट फूड खाते हैं बाहर पे, तो हमारी बॉडी में जंक फूड के साथ साथ बैक्टीरिया भी जाता है। लेकिन ये है, अब ऐसा नहीं कि हमारे पेट में गया तो वो हम बीमार पड़ जाएंगे, क्योंकि हमारे अंदर एंटीबॉडी है वो लड़ती रहती है। लेकिन अगर आप डेली ऐसे खाते रहोगे तो एंटीबॉडी भी एक दिन हार के बैठ जाएगी। तो ज़्यादा, अ, अनहेल्दी नहीं खा करके हेल्दी खाते हैं, ठीक। तो बैक्टीरिया है। और एक चीज़, इनका नाम जो है माइकोप्लाज्मा गैलिस्पेक्ट्रम है। अभी नाम मैंने क्यों बताया, ऐसे तो मैं बैक्टीरिया नाम बता देती, लेकिन एमसीक्यू में ये पूछा जाता है कि which bacteria is smallest bacteria, ठीक है। नाम दे दिया हो सकता है कि स्पीसीज चेंज कर सकते हैं, यानी कि जो गैलस्पेक्ट्रम लिखा हुआ है वहाँ पे अदर कुछ नाम लिख सकते हैं। तो ये ध्यान दीजिएगा कि mycoplasma gallisepticum is the smallest, smallest cell in universe. Okay, आगे बढ़ते हैं। डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस। अभी न्यूक्लियस से आपको मैंने कुछ देर पहले ही बताया था स्ट्रक्चर कि सेल है और, अ, सेल के अंदर न्यूक्लियस है। आपने, अ, एट्थ क्लास में भी इस तरह का कुछ डायग्राम पढ़ा होगा, अगर याद है तो आपको। ये कौन सा सेल है, प्लांट सेल है कि एनिमल सेल है, ज़रा बताइएगा हमको, ठीक है।
और कुछ इसमें ऐसे ऐसे आपके सेल ऑर्गेनल्स भी पाई जाती हैं ना, याद है आया कुछ इस तरह से। तो इस सेल के अंदर न्यूक्लियस भी तो पाया जाता है, विदाउट न्यूक्लियस सेल डिवीजन कर ही नहीं सकता है, राइट? क्योंकि सेल क्या है, वो centre of the power of the cell है। उस न्यूक्लियस के ही थ्रू जो आपके सेल के जितने ऑर्गेनल्स हैं वो वर्क करते हैं, फंक्शन करते हैं, कहते हैं ब्रेन कह सकते हो आप, सेल का ब्रेन जिसे बोलते हैं वो क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। उसी के इशारे पे जितने सेल ऑर्गेनल्स हैं वो फंक्शन करते हैं, ठीक है। तो हमारे जो न्यूक्लियस है वो सेल के अंदर पाया जाता है, सेंटर में पाया जाता है। और जिसने इसकी डिस्कवरी की थी उसका नाम है रॉबर्ट ब्राउन। क्या नाम है? Robert Brown. अब देखिए रॉबर्ट हुक, अभी मैंने पढ़ा, थोड़ी देर पहले पढ़ाया ना, रॉबर्ट हुक कौन से थे, क्या किया था उन्होंने थे? फर्स्ट डिस्कवरी ऑफ सेल, वो भी डेड सेल की, रॉबर्ट हुक इन 1665 में, ठीक है, 1665 में। अब इसमें बच्चे कुछ कंफ्यूज हो जाते हैं। रॉबर्ट अगर सेल की बता दिया जाता है कि सेल की डिस्कवरी किसने की, तो न्यूक्लियस की जो डिस्कवरी है उसकी लिख, लिख कर चले आते हैं। तो ये गलती मत करिएगा, रॉबर्ट ब्राउन ने डिस्कवरी की थी बट न्यूक्लियस की की थी, सेल की नहीं की थी, ठीक है, 1831 में। सेल प्रिंसिपल डिराइव्ड, अब जो आपकी कोशिका के सिद्धांत यानी कि कोशिका के बारे में बताया जो थे उनका नाम था स्लेडन एंड श्वान। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने दोनों ही, एक ने प्लांट सेल और एक ने एनिमल सेल के बारे में बताया था। यानी कि जो थ्योरी दी थी सेल की, एक ने जंतु कोशिका, एक ने पादप कोशिका के बारे में बताया था, प्लांट सेल और एनिमल सेल। तो दोनों का नाम इसलिए लिखा जाता है स्लेडन एंड स्वान ने 1838 से अठारह यानी कि 1838 टू 1839। Discover the protoplasm. Protoplasm भी हमारे सेल का ही हिस्सा है। अब आगे हम आकर के आपको बताएँगे सेल का जो पूरा आपका सेल के बारे में जितने कंपोनेंट्स होते हैं सेल के उनके बारे में। तो ये सब कंपोनेंट्स ही हैं, लेकिन मैंने पहले डिस्कवरी बता दी या किसने किसने किया है। आगे जब हम डिस्कशन करेंगे टॉपिक वाइज तो हम क्लियर हो जाएँगे। Discover the protoplasm Purkinje in 1839। Discovery of electron microscope Knoll and Ruska. अब ये तो ज़रूरी ही है, क्यों? क्योंकि अगर हमारे स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म है, स्मॉलेस्ट सेल है, तो हमें देखने के लिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की ज़रूरत तो पड़ती ही है, जो कि है Knoll and Ruska. Shape and size of cells, shape and size of cells. अब ये देखिए, इसमें पहले हमको बता दी गया शेप एंड साइज भी हमने पढ़ा, लेकिन स्मॉलेस्ट एंड खाली लॉन्गेस्ट या लार्जेस्ट पढ़ा है, ठीक है। तो फिक्स्ड शेप कुछ होते हैं, कुछ चेंजिंग शेप में होते हैं आपके, जैसे डब्ल्यू बी सी, इनका स्फेरिकल कॉन्केव शेप होता है, ये बदलते रहते हैं। और अमीबा, अमीबा का स्ट्रक्चर से तो आप परिचित है ना, ये क्या है, यूनिसेलुलर है आपका ऑर्गेनिज्म है, इसका जो शेप है वो चेंज होता रहता है, ठीक है।
फिक्स्ड शेप वाले कौन कौन से हैं? आपके most plant and animal cells. जितने भी आपके प्लांट और एनिमल सेल्स हैं वो सब क्या हैं? आपके फिक्स्ड शेप हैं। इनके सेल्स की जो साइज है, शेप एंड साइज है, वो चेंज नहीं होती है। देखिए कुछ साइज आपके हो सकते हैं, कौन कौन से? स्फेरिकल, स्पिंडल शेप और नॉब्ड थ्रेड, इलोंगेटेड। ये चार पांच शेप्ड ऐसे हैं जो आपकी सेल साइज किस में हो सकती है? प्लांट एंड एनिमल्स में। ठीक है, I hope कि आपको समझ में आया होगा और बहुत ही आपके लिए यूज़फुल रहेगा। आगे आगे ऐसे ही नॉलेज के लिए मेरे साथ बने रहिए, कनेक्ट रहिए। आगे आपके इस चैप्टर के बारे में हम डिस्कस करेंगे। जो डिस्कस करेंगे वो टॉपिक होगा आपका कंपोनेंट्स ऑफ सेल्स। जितने भी कंपोनेंट्स आपको दिए गए हैं उनको ही पढ़ना है। और एक चीज़ इस वीडियो के साथ में मैं बता दूं कि आप लोग कोई भी काम निरंतर करते रहिएगा, कंटिन्यू करते रहिएगा। अगर आप पढ़ाई भी कर रहे हैं ना, तो ज़रूरी नहीं है कि आप एक दिन में पाँच घंटे पढ़ें या चार घंटे पढ़ें। जितना भी पढ़ें आप डेली उसको रूटीन बनाइए। एक अगर आप एक दिन एक घंटा पढ़ते हैं और दूसरे दिन भी एक घंटा पढ़ते हैं तो ये आपके लिए यूज़फुल है, ना कि एक दिन चार घंटा और बाकी के दिन कुछ भी नहीं। क्योंकि आपको भी पता है कि धीरे चलना, अगर धीरे कंटिन्यूअस होता है तो कंटिन्यूअस यानी कि लगातार चलने वाला कछुआ भी खरगोश से जीत जाता है, और तेज़ दौड़ करके यानी कि ज़्यादा एक दिन पढ़ करके फिर दूसरे दिन रुक देने वाला खरगोश भी हार जाता है। तो कछुआ बनिए ना कि खरगोश। हम ये नहीं कहते हैं कि खरगोश ना बनिए, खरगोश की जो स्पीड है उसको बनिए, उसकी हैबिट मत डालिए कि आप काम करके रुक जाते हैं। तो कंटिन्यूअस काम करते रहिए, कंटिन्यूअस काम करते रहेंगे तो आपकी हैबिट बनी रहेगी और आप आगे सक्सेस को अचीव कर पाएंगे। Thank you for this watching.